हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KXIP versus RCB full stats plus info, यानी Kings 11 Punjab versus Royal Challengers Bangalore from the dream11 IPL KXIP vs RCB 2020 का मैच फाइनली आ गया है। इस वीडियो में हम उसके बारे में अच्छे से डिटेल में बात करेंगे, कौन सी हमारी अच्छी पिक्स हो सकती हैं उस पर फोकस करेंगे। सबसे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन नहीं दबाए, तो ये काम आपने कर देने हैं। आज आना है चैनल पर हमारे टेलीग्राम में भी। कैसे आना है हमारी इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन से। किसी भी तरह का फाइनल अपडेट का रिक्वायरमेंट होता है, जेम्स नीशम खेलते हैं, मुजीबुर रहमान खेलते हैं, तो क्या करना है हमें, वो सब हम टेलीग्राम पे देखेंगे और उम्मीद करूंगा उससे आपको मदद ज़रूर मिलेगी। इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम दो मैचेस यहाँ खेले जा चुके हैं। जब शमी ने यहाँ बॉलिंग करी थी, काफ़ी अच्छी मूवमेंट हुई थी, तो ये देख के चलना अगर पहले पंजाब की बॉलिंग होती है तो शमी यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं। ऑलरेडी यहाँ पे बहुत ज़्यादा ड्यू फैक्टर देखने को मिला है जो मैचेस में, उसमें तो जो टीम जीत रही है टॉस, वो क्या करने की कोशिश कर रही है, गेंदबाजी करने की कोशिश कर रही है। आरसीबी का मेरे हिसाब से पड़ना भारी रहेगा, लेकिन मैं अगर टॉप पूरी टीम देखूं तो पंजाब भी कम नहीं है, because Punjab का इस बार बॉलिंग जो है काफ़ी पहले सीजन से बेहतर हो गया है। टोटल इस ग्राउंड पे 67 मैचेस में 22 मैचेस ही जीती है पहले बल्लेबाजी करने वाली। चेजिंग टीम का ज़्यादा दबदबा रहा है, यानी कि जो बाद में बल्लेबाजी करती है। बॉलर्स में फास्ट ने सबसे अच्छा किया, off spinner, leg spinner, medium और फिर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। जितनी कम एवरेज उतना अच्छा बॉलर, यानी कि सबसे अच्छी बॉलिंग यहाँ पे किसने, फास्ट बॉलर्स ने करी है। प्रीवियस रिजल्ट, यहाँ पे सारे रिजल्ट्स भी आप देख सकते हो, 59 में से 29 फास्ट ने विकेट्स लिए हैं, ये भी फास्ट के फेवर में गया। लेकिन आईपीएल 2020 के मैच देखेंगे तो वो बेहतर रहेगा। मैच 2 और मैच 3 यहाँ खेला गया था, उनमें भी फास्ट का ज़्यादा दबदबा रहा है। 31 गेंद में 17 फास्ट को विकेट, 8 स्पिन को 6 रन आउट। दोनों मैचेस में देखोगे फास्ट बॉलर्स ने विकेट्स अच्छी खासी ली थी और लगभग 160 के करीब का स्कोर बना, तो एक न्यूट्रल विकेट रह रही है। दोनों टीम्स अच्छी हैं, स्पेशली यहाँ पे आरसीबी की बल्लेबाजी आपको पता है कितनी अच्छी है, स्पेशली टॉप 4 उनका, तो वो सबको देखते हुए 160 165 आराम से बनना चाहिए। बट दोनों टीम्स में बॉलिंग भी बहुत अच्छी है, स्पेशली पंजाब की। तो पंजाब की बॉलिंग मुझे इस बार पिछले सीजन से बेहतर लग रही है। स्पेसिफिकली यहाँ पे शेल्डन कॉटरेल हो गए, मोहम्मद शमी टॉप फॉर्म में, रवि बिश्नोई मुझे लग रहा है आज कोई ना कोई बड़े प्लेयर आउट कर सकते हैं। बड़ा अच्छा बॉलर लगा मुझे, जिसने श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत जैसे प्लेयर्स को तंग किया, वो किसी ओवरसीज़ प्लेयर को तो और ही ज़्यादा तंग करेगा, क्योंकि Indian players are generally good readers of spin. अगर आप देखोगे इन दोनों टीम्स की हिस्ट्री तो 24 मैचेस में दोनों बराबर मैचेस जीती है, चाहे बेंगलोर हो, चाहे आरसीबी कह लो, बेंगलोर कह लो या पंजाब, दोनों ने 12-12 विकेट यहाँ पे मैच जीते हैं। यूएई में एक मैच खेला गया था, उसमें पंजाब जीता था, तो पंजाब का यूएई में एक मैच का एडवांटेज है। आईपीएल 2019 में जो दो मैच हुए थे, यानी पिछले दो इनकाउंटर्स दोनों ही आरसीबी जीता था और दोनों में एक कॉमन फैक्टर था एबी डिविलियर्स, यानी अब्राहम बेंजामिन डिविलियर्स, दोनों मैचेस जीते थे और तगड़े लेवल पे जीते थे। कैसे जीते थे? दोनों में इन्होंने स्कोर किया था, एक में 82 not out, एक में 59 not out और इजीली अपनी टीम को जितवाया था। पहले मैच में गेल भी खेले थे पंजाब से, उन्होंने 99 not out किए थे। कोहली खेले थे आरसीबी से 67 किए थे और दूसरे मैच में पार्थिव ने 43। तो यहाँ पर रन्स की दोनों की टीम में जब मैच हुआ था बारिश हुई थी, चहाल ने मैच में 2 विकेटें ली थी और दूसरे मैच में उमेश ने 3, सैनी ने 2 और यहाँ निकोलस पुरान ने भी रन किए थे 46, राहुल ने 42, अग्रवाल ने 35।
सारे परफॉर्मर्स देख के चलना, यही इनकी टीम के कोर हैं और ये सब आज खेलते दिखेंगे आपको। आरसीबी का पहला मैच काफ़ी अच्छा रहा, सबसे अच्छे खेले थे हमारे यंग इंडियन सुपरस्टार देवदत्त पडिक्कल। मेरी टीम में नहीं थे, लेकिन मेरी टीम टू में थे, वो तो आपको पता है, लेकिन क्या है, एरन फिंच से ज़्यादा एक्साइटमेंट इनको देखने की थी, विराट कोहली से ज़्यादा एक्साइटमेंट इनको देखने की थी। कितनी देर से नाम सुन रहे थे। इन्होंने एक ऐसा रिकॉर्ड बनाया है, अपने हर जगह की डेब्यू पे 50 करी है। अब आईपीएल में भी उन्होंने आके अपने डेब्यू पे 50 कर दी। तो Devdutt Padikkal is a future prospect for India, a great left hander. आज थोड़ा तंग होंगे मुझे लगता है, मुजीब को खिलाने की बात हो रही है। हाई चांसेस हैं कि यहाँ पे क्रिस जॉर्डन की जगह मुजीब आए, मुजीब आते हैं तो देवदत्त पडिक्कल को तंग कर सकते हैं और उसके बाद विराट और एबीडी को भी तंग कर सकते हैं। तो वॉच आउट फॉर मुजीब, खेलते हैं तो आपके लिए मस्ट ट्राई बन जाएगा अगर खेलता है तो। सिमिलर चीज़ फॉर नीशम है, क्योंकि नीशम का भी चांसेस है खेलने का वो, लेकिन हम पंजाब की टीम में देखेंगे। अभी ये इनके लिए देखोगे तो सबसे अच्छे देवदत्त पडिक्कल थे, एबी डिविलियर्स ने अच्छी फिनिशिंग करी और यहाँ पे उसके बाद देखोगे तो बाकी लोगों ने उतना कुछ खास किया नहीं था। Virat look good for his fourteen, but मतलब सिंगल सिंगल एक चौका फिर उधर मार दी थी इन्होंने, कैच हो गए थे। डेथ ओवर इनके लिए करेंगे डेल स्टेन और Navdeep Saini. Navdeep Saini was the most impressive bowler along with Yuzi Chahal, दोनों हमारी टीम में थे, इसीलिए मैंने नवदीप सैनी को पिक किया था स्टेन के ऊपर because of his deadly yorkers. बहुत तगड़े हैं और बहुत अच्छा है कि ये स्टेन के साथ है क्योंकि इनको ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। This is why IPL is good for very very good for Indian cricket team. Yuzi Chahal चार ओवर अठारह पे तीन, नवदीप सैनी चार ओवर पच्चीस पे, तो दोनों स्टैंड आउट थे। शिवम दुबे को मैं कहूँगा तो लकी विकेट्स मिली। वॉशिंगटन सुंदर से ज़्यादा गेंदबाजी नहीं कराई गई, इसका थोड़ा मुझे समझ नहीं आया क्यों, बट ठीक है क्योंकि शायद ज़्यादा लेट हो गया था, थर्टीन ओवर उन्होंने देना दुबे को ही समझा, तो ये अच्छी बात भी है क्योंकि दुबे भी जो हैं उनको ओवर मिलता है, तो यहाँ पे आरसीबी पास एक काफ़ी ज़्यादा बॉलिंग ऑप्शन आ जाते हैं। BLR की प्लेयर परफॉर्मेंस वगैरह देख लेते हैं, इनके जो प्लेयर्स हैं किसने कितना परफॉर्म किया है, कौन अच्छा खेलता है। अभी भी क्रिस मॉरिस मुझे लगता है फिट नहीं है अच्छे से, अगर फिट होंगे तो खेलेंगे, लेकिन अभी लग नहीं रहा कि फिट हैं, तो ये टीम रहनी चाहिए। कुछ चांसेस हैं कि जॉश फिलिपे को बाहर करके एबी डिविलियर्स विकेट कीपिंग करते हैं, अगर करते हैं तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं डिविलियर्स, वो थोड़ा देखना होगा। इनकी टीम तगड़ी है, बहुत सारे प्लेयर्स हैं अच्छे खासे, सबके रिकॉर्ड्स, रिसेंट फॉर्म, कौन क्या करता है, फॉर एग्जाम्पल या Washington Sundar left hand batsman right arm orthodox, और Dube left hand batsman right arm medium, ऐसे करके सबका रिकॉर्ड देख सकते हो। फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, पूरी करियर की प्रोफाइल ये आपको दिख रहे हैं, बैट्समैन, विकेट कीपर और साथ में कौन, ऑलराउंडर, तो ये हो गए आपको। फिर उसके बाद बॉलर्स दिख रहे हैं, इनको भी देख सकते हो। 2019 के टॉप स्कोरर्स एज यूजुअल जब आरसीबी का नाम होता है, विराट, एबीडी, पार्थिव अच्छे थे, मोइन अच्छे थे, गुरकीरत सिंह मान ने अच्छा किया था, शिवम दुबे ठीक ठाक थे। विकेट्स में भी एज यूजुअल चाहल और यहाँ पे मैं कहूँगा कि सैनी जो हमने पहले मैचेस में पिक किया था, Umesh, Mohammed Siraj, Moeen Ali, Dale Steyn, Washington Sundar ने चार विकेटें ली थी और पवन नेगी ने तीन विकेटें ली थी।
पंजाब की बात करें तो क्रिसविंदर सिंह गेल के आज खेलने के हल्के से चांस बन रहे हैं। पंजाब की ना टीम मैनेजमेंट ने हर किसी का नाम ले लिया कि भैया ये भी प्रैक्टिस में है, वो भी प्रैक्टिस में है, तो मुझे लगता है चेंजेस हो सकते हैं। निकोलस पुरान की जगह डायरेक्ट यहाँ पे आप लेके आ सकते हो, चाहे जिमी नीशम चाहे क्रिस गेल। फिर उसके बाद क्रिस जॉर्डन की जगह मुझे लगता है लेके आ सकते हो आप मुजीबुर रहमान या जिमी नीशम, ठीक है। तो ये चेंजेस मुझे एक्सपेक्टेड हैं और अगर ऐसा होता है तो मेरे हिसाब से ये भी हो सकता है कि एक आधा फास्ट बॉलर इंडियन भी आपको खेलता दिख जाए, क्योंकि ज़्यादातर जब एक ओवरसीज़ प्लेयर चेंज करते हो टीम बैलेंस के लिए एक इंडियन प्लेयर भी चेंज करना पड़ सकता है। अभी के लिए यही मान के चल रहा हूँ कि जॉर्डन खेलेंगे तो कॉटरल प्लस जॉर्डन करेंगे डेथ बॉलिंग, अगर जॉर्डन नहीं खेलते तो कॉटरल प्लस शमी करेंगे। बाकी डिपेंड करता है कि मुजीब आते हैं तो मुजीब आपको कितना अच्छा करके देते हैं, उस हिसाब से बाकियों के ओवर इधर उधर हो सकता है, क्योंकि मुजीब अगर विकेट ना ले पावर प्ले में तो शमी से दो तीन ओवर करवाने पड़ेंगे। बॉलिंग में सबसे अच्छे मोहम्मद शमी थे, चार ओवर पंद्रह पे तीन, बेहतरीन स्विंग और बहुत बेहतरीन एक आप कह सकते हो बॉलिंग का स्पेल डाला था इन्होंने, जिसमें पहले ओवर में तो इनको विकेट नहीं मिली, चांसेस क्रिएट हुए थे, दूसरे में भी विकेट लगेगी और फिफ्टींथ ओवर में भी आके इन्होंने विकेट ली थी। ये मैंने लिखा हुआ कि इन्होंने कौन से कौन से ओवर डाले थे, तो पावर प्ले में मोहम्मद शमी ने ओवर डाले थे। तो अगर आप आरसीबी के दोनों बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहे हो, ओपनर्स को, ये ग्रैंड लीग की टिप्स होती हैं कि मान लो आपने कैप्टन वाइस कैप्टन कर दिया एरन फिंच और देवदत्त पडिक्कल ग्रैंड लीग में, और 90% सिलेक्शन देख के मोहम्मद शमी को आप ले लेते हो, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इन्होंने पावर प्ले में अगर तीन ओवर डाल दे रहे हैं और वो दोनों आप देख रहे हो एज कैप्टन वाइस कैप्टन कि चलेंगे भाई, तो फिर इनको लेने का फ़ायदा नहीं है। ये ग्रैंड लीग में चीज़ें करनी होती हैं, तो ये देख के चलिएगा। शेल्डन कॉटरेल चार ओवर चौबीस पे दो, एक तीन सत्रह और उन्नीस ओवर डाले थे, दो ओवर आखिर में और दो ओवर स्टार्ट में। Chris Jordan generally death bowler है, मेरे को बहुत ख़राब तरीके से यूज़ किया गया था इनको। Jordan was in my team, मैं काफ़ी डिसअपॉइंटेड था क्योंकि इनको बहुत यूज़ ही ऐसे किया गया, जिस वे जिस ओवर में विकेट गिरती थी उसके नेक्स्ट ओवर में इनको ओवर मिल जाता था और बैट्समैन टिक के खेल जाते थे। प्लस क्रिस जॉर्डन का इस मैच में एक वीक पॉइंट और है कि सामने ए बी डिविलियर्स और विराट कोहली है, तो वो अच्छा खेल लेते हैं पेस को। उल्टा मुझे लगता है रवि बिश्नोई तंग कर सकते हैं, बड़ी मछली आज जाल में ले सकते हैं, यानी कैच बिग फिश टुडे। अच्छे खासे डिविलियर्स और कोहली को भी आउट करने का चांस रखता है रवि बिश्नोई, यंग हमारा इंडियन स्पिनर। के गौतम है चार ओवर थर्टी नाइन पे जीरो, बिल्कुल ही उतना कुछ खास नहीं था, अच्छे फील्डर हैं, अच्छे कंपेटिटर है, लेकिन उस मैच में कुछ खास किया नहीं था। सात नौ ग्यारह और तेरह ओवर डाला था, मैक्सवेल को बिल्कुल यूज़ नहीं किया गया था। गटफील का बताया मैंने, रवि बिश्नोई मुझे लगता है एक ना एक बड़ी विकेट लेंगे इस मैच में। किंग्स इलेवन पंजाब के player roles plus recent form, एक एक प्लेयर का किसने क्या किया है, कौन क्या करता है। Mujeebur Rahman right arm off spinner अंदर आ सकते हैं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन को पर्टिकुलरली तंग करते हैं तो देवदत्त पडिक्कल को तंग कर सकते हैं। ये सारी इनकी टीम की बात होगी। फुल स्टैट्स, करियर प्रोफाइल, एक एक प्लेयर का किसने क्या किया भैया। तजिंदर सिंह ढिल्लों को भी नहीं छोड़ा, मतलब हर प्लेयर का स्टैट्स है आपके। ये एक एक चीज़ लिखने में ना एक घंटा लगता है और मैच वन से पहले मैंने लिखी थी तो आराम से एक घंटा लग ही जाता है। यही लिखने में एक घंटा लग गया था तो इसको तो लगा लो डेढ़ दो घंटे, तो मज़ा आएगा आपको। आप किसी भी प्लेयर का स्टैट देखना चाहो हमेशा यहाँ पे आके देख सकते हो या एक फ़ोटो लेके रख सकते हो, जैसा आप चाहो।
टॉप बैट्समैन इनके लिए लास्ट ईयर लोकेश राहुल, जिन्होंने 14 में से तो सात मैच में 50 प्लस कर दिए थे। इस मैच में मुझे टच में नहीं लगे थे पिछले, पहले भी आउट हुए, सुपर ओवर में भी बहुत गंदा, सुपर ओवर में तो अल्टीमेट गंदा शॉट मार के आउट हुए। क्रिस गेल हैं, ऑब्वियसली नाम आता है हर जगह, इनको फिर भी चांस नहीं मिलता, इनको पिक भी नहीं करते ऑप्शन में, बाद में ले लेते हैं, बाद में फिर क्रिस गेल दिखाते हैं क्यों यूनिवर्स बॉस है, तो एक बार मौका दे दो स्टार्ट में ही। मयंक अग्रवाल तेरह मैच में तीन सौ बत्तीस रन, सरफराज आठ मैच में एक सौ अस्सी, निकोलस पुरान one sixty eight, Mandeep Singh एक सौ पैंसठ। अल्टीमेट फिनिशर है, मुझे लगा था लास्ट मैच में मनदीप सिंह की कमी खिली, यहाँ पर सरफराज की जगह शायद मनदीप सिंह होते तो मैच कहीं और ही होता। अब यहाँ पे विकेट टेकर्स की बात करें, मोहम्मद शमी के लिए हाईएस्ट विकेट टेकर थे उन्नीस विकेटों के साथ। उसके बाद हार्डस विलियन थे, काफ़ी अच्छे हैं, मैंने बताया था उस दिन फाफ डु प्लेसिस के जीजा जी हैं। तेईस मैच में तेईस ओवर करके सात विकेटें ली थी। मुरुगन अश्विन ने पांच विकेटें, मुजीब ने तीन विकेटें ली थी, लेकिन मुजीब अब और उस टाइम में बहुत फ़र्क आ गया। अर्शदीप ने दो तीन विकेटें ली थी और हरप्रीत बराड़ ने जीरो विकेट ली थी। एक फास्ट करता है, एक स्पिन करता है, लेकिन दोनों में मेरे को खेलने के चांसेस लग नहीं रहे, चाहे अर्शदीप सिंह की बात करो चाहे हरप्रीत बराड़ की बात करो। ग्रैंड लीग पिक्स में मैंने आज रवि बिश्नोई को रखा है सबसे पहले, निकोलस पुरान को रखा है, वॉशिंगटन सुंदर जी को रखा है। वॉशिंगटन सुंदर जी ने इतनी सुंदर बॉलिंग करी थी, एक ओवर में रन केवल सात खाए थे, लेकिन विराट कोहली को वो सुंदर नहीं लगी। क्रिस जॉर्डन है, क्रिसविंदर सिंह जॉर्डन, इनका भी नाम रख देते हैं क्योंकि पंजाब से खेल रहे हैं। देखते हैं कि क्या करते हैं इस मैच में। Death bowler is always crucial अगर खेलते हैं तो। Small league captain vice captain Virat, K L Rahul, Mayank Agarwal और AB de Villiers. Mini grand league में मैक्सवेल को ट्राई कर सकते हो। अब देख लेते हैं प्लेयर बैटल्स, कौन यहाँ पे पंजाब के बॉलर हैं जो आरसीबी के बैट्समैन को तंग कर सकते हैं। क्रिस जॉर्डन, एरन फिंच को। आपको अगर याद हो हाल ही में टी ट्वेंटी सीरीज खेली गई है ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड में, उसमें भी उन्होंने आउट किया है एरन फिंच को, और यहाँ पे टोटली दो बार आउट कर चुके हैं टी ट्वेंटी में भी। तो Chris Jordan to Aaron Finch तंग कर सकते हैं। Chris Jordan to Virat Kohli तीस गेंद पच्चीस run दो wicket. Mohammed Shami to Virat Kohli सत्ताईस चालीस में तीन बार out. Sheldon Cottrell to Virat Kohli दो बार out. Virat Kohli has his work cut out against the KXIP pacer. Her KXIP यानी पंजाब के पेसर ने इनको तंग किया, बट इनका नाम भी विराट ऐसे ही नहीं है, आप जानते हैं रन मशीन है। अगर वो आएंगे तो अच्छा खासा कि करने रन करके ही जाएंगे। अब एक आधी बॉल पे आउट हो जाए तो अच्छी बॉल या ख़राब शॉट, एक अच्छे बैट्समैन के हमारे ड्रीम इलेवन पॉइंट्स कम कर देता है पूरे। Chris Jordan to AB de Villiers है, इनको पिटाई का सामना करना पड़ा है, एक बार आउट जरूर किया है। शेल्डन कॉट्रल ने एबी डिविलियर्स को तंग किया, सात गेंद में एक विकेट। लेकिन यहाँ पर रवि बिश्नोई का नाम नहीं है कहीं, क्यों क्यों भैया यंग प्लेयर हैं, खेले ही नहीं इनके आगे। आज क्या करेंगे, मुझे लगता है एबी डिविलियर्स जैसे प्लेयर के सामने आए तो एबी डिविलियर्स को थोड़ा मुश्किल हो सकती है। यही हमने कृणाल पांड्या के थ्रू देखा है, एबीडी को तंग करते हैं, यही मैं एक्सपेक्ट करता हूँ रवि बिश्नोई से। जब बॉल उनसे अलग जाएगी, दूर की तरफ लेके जाएंगे, क्योंकि दोनों साइड स्पिन भी कर लेते हैं रवि बिश्नोई, तो तंग कर सकते हैं डिविलियर्स को। RCB bowlers to Punjab batsman Washington Sundar ने पावर प्ले में गेंदबाजी करी थी आई थिंक राहुल को, तब आउट किया था, एक विकेट ली थी। मतलब सुंदर तंग कर सकते हैं राहुल को, बट थोड़ा बहुत मैं कहूँगा कि उस टाइम के बाद के एल राहुल और ही इंप्रूव हुए हैं।
युजवेंद्र चाहल टू के एल राहुल, ये अच्छी बैटल है, इसमें दोनों ने अच्छा किया है। एक बार आउट किया चाहल ने, लेकिन रन्स भी किए के एल राहुल ने। 2019 में आउट किया था चाहल ने इनको। चहल टू मयंक अग्रवाल है, तेईस गेंद में दो बार आउट किया है। स्टेन टू गेल, यार ये बैटल तो शायद आपको पहले ही पता होगी, हमने कई बार देखा है Dale Steyn versus Chris Gayle बहुत तगड़ा होता है। क्रिस गेल बहुत रिस्पेक्ट देते हैं डेल स्टेन को, टिप टिप करके इनका ओवर निकालते हैं, तीन बार आउट हुए हैं इनसे। उमेश यादव भैया ने चार बार आउट किया क्रिस गेल को अपनी एक्सप्रेस पेस से। उमेश यादव ने करुण नायर को दो बार किया है, उमेश यादव ने ग्लेन मैक्सवेल को तीन बार किया है। तो यहाँ प्लेयर बैटल्स में उमेश यादव का नाम देख के आपका मन करेगा ट्राई करने का इनको। तो भैया उमेश यादव फर्स्ट मैच में बॉलिंग से पचास हो गई थी इनकी ऑलमोस्ट, मतलब पिटाई करवा ली थी। लेकिन यहाँ पे क्या ग्रैंड लीग पिक बन सकती है? बिल्कुल बन सकती है, क्योंकि इनका प्लेयर बैटल्स अच्छा है। स्टेन टू मैक्सवेल इक्कीस गेंद में चार बार आउट किया, ये वनडे में है। चहल ने मैक्सवेल को, ये भी शायद आपको ऐसे ही पता होगी, टी ट्वेंटी में तीन बार आउट किया है और ओडीआई में भी चार बार आउट किया है। वेरी लिमिटेड इंकाउंटर्स, लेकिन हाई टाइम्स की आउट किया है। तो ये बैटल बहुत इंटरेस्टिंग है, तो इसको देख के चलना, मुझे लगता है ये देखने को मिलेगा क्योंकि इन दोनों का फेस ऑफ होना चाहिए। जब आप टीम बनाने आओगे अपनी, आपको यहाँ पे दिखेगा के एल राहुल और निकोलस पुरान, दोनों ही अच्छे प्लेयर हैं। जोशुआ फिलिप को मैं अभी ये कहूँगा कि ना ही लेकर चलें, अच्छे प्लेयर हैं, कोई शक की बात नहीं है। सिडनी सिक्सर्स के लिए तगड़ा खेले, वहाँ ओपनिंग आते थे, ये फ़र्क है। और मुझे नहीं समझ आया था इनको खिलाने का रीज़न क्या है, maybe as pure wicket keeper वो चाहते थे एक प्लेयर खेले जो रन भी कर सकता है, शायद इस वजह से। मैं यहाँ लोकेश राहुल के साथ हूँ, ऑब्वियस चॉइस है ओपनिंग पे आएंगे। निकोलस पुरान एक ग्रैंड लीग चॉइस है, अगर खेलते हैं तो आप जरूर ट्राई करें, लेकिन मैं उम्मीद कर रहा हूँ शायद क्रिस गेल या जिमी नीशम को इनकी जगह ले आए। जेम्स नीशम अगर अंदर आते हैं तो बहुत फ़र्क पड़ता है, टीम को एक ऑलराउंड बैलेंस मिल जाता है। And I am really fond of James Neesham, पता नहीं क्यों उनको इतना यूज़ नहीं किया गया। एक बहुत एक्सीलेंट प्लेयर हैं, खेलते हैं ना तो ध्यान रखना ये प्लेयर आपके लिए गेम चेंजर बन सकता है इस मैच में, जस्ट if he plays. इसने मुझे बहुत जिताया फैंटेसी में, कब की बात कर रहा हूँ, शायद तब हमारा कोई कनेक्शन भी नहीं था, आज तो फोरकास्ट फैमिली से पूरा कनेक्शन है, क्यों नहीं था? ये चैंपियंस लीग की बात है, ओटागो वोल्ट्स के लिए जेम्स नीशम खेला करते थे। किस टाइम की बात होगी, आज से सात आठ साल पहले की, तो तब मैं इनको लिया करता था और बेहतरीन खेलते थे। A B de Villiers, Mayank Agarwal, Virat Kohli, तीन प्लेयर्स ज़बरदस्त खिलाड़ी, हर मैच में अच्छा करने की क्षमता रखते हैं, कंसिस्टेंट प्लेयर्स हैं। मयंक अग्रवाल ने आईपीएल लेवल पे उतना अच्छा नहीं किया, लेकिन लास्ट मैच में उन्होंने वो भी सारे हमारे शक हटा दिए हैं, इंटरनेशनल लेवल पे कंसिस्टेंट हैं, अच्छा कर रहे हैं, टेस्ट मैचेस में भी इंडिया के लिए परफॉर्म किया है। विराट कोहली का तो मुझे शायद बताने की ज़रूरत नहीं, एबीडी का बताने की ज़रूरत नहीं, two of the best batsman ever produced by cricket, ठीक है। इन दोनों को भी ले लिया, अग्रवाल को भी ले लिया। देवदत्त पैडगल पहले मैच में अच्छा लगे, प्लस क्रेडिट मैनेज करेंगे, बहुत अच्छी क्रेडिट मैनेजमेंट पिक बन जाती है। फिर आते हैं एरन फिंच, ये पांच बैट्समैन, पांचों अगर आपने ले लिया, आपके बैटिंग कैटेगरी में सारे प्लेयर कवर हैं, बल्लेबाज सारे कवर हैं, फिर आपके गेंदबाज में कोई कमी रह सकती है, बल्लेबाजों में तो नहीं रहेगी। एक प्लेयर जो आपको ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना है, करुण नायर नंबर तीन पे आ रहे हैं, यार खेलते हैं आराम से टिक के, आरसीबी के सामने वैसे ही मुझे लगता है ज़्यादा अच्छा खेल सकता है, तो करुण नायर को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करोगे, इसको ट्राई करना है, मैंने बोला है तो थोड़े में ट्राई कर लेना भैया, जल्दी भी जाते हैं तो कोई बात नहीं, चलते हैं ना तो इतना फ़र्क पड़ेगा क्योंकि कोई ले नहीं रहा इनको।
ऑलराउंडर सेक्शन में शिवम दुबे, या इसमें क्या करना, देवदत्त अगर मुजीब खेलते हैं देवदत्त पैडगल की जगह करुण नायर लेना ग्रैंड लीग में, इफ़ मुजीब प्लेस। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं ताकि आपको बाद में भी ध्यान रहे, इफ़ मुजीब प्लेस तो आपने क्या करना है, थोड़ी राइटिंग मेरी ऐसी है यार, तो करुण नायर को ले लेना है उल्टा। ऑलराउंडर सेक्शन में शिवम, ये ग्रैंड लीग के लिए ऑलराउंडर सेक्शन में शिवम दुबे हैं, ग्लेन मैक्सवेल है, ये दो प्लेयर्स आपको खेलते दिख सकते हैं। ऑब्वियस चॉइस है यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ऑस्ट्रेलिया से खेलते दिखते हो, बहुत अच्छे हिटर हैं, थोड़े इनकंसिस्टेंट है, जल्दी भी आउट हो जाते हैं, but Glenn Maxwell game changer player है। शिवम दुबे लास्ट मैच में सरप्राइज तीन ओवर डाल के गए, दो विकेट लेके गए, तो इनको लेना एक सेफ चॉइस बन जाता है। अगर इनको इतने ओवर मिल रहे हैं, थ्री डाउन पर बल्लेबाजी मिल रही है, तो दुबे में कोई कमी वाली बात नहीं है, तो शिवम दुबे को भी ले सकते हो। प्लस बड़े हिटर हैं, लास्ट मैच में नहीं देखने को मिला, इंपॉर्टेंट हिटर बन सकता है बंदा। कृष्णप्पा गौतम जी हैं, अच्छे प्लेयर हैं, लास्ट मैच में मैंने लिया, बॉलिंग से नहीं अच्छे थे, रन किए बीस, एक आधा रन आउट किया था, इन्वॉल्वमेंट था इनका रन आउट में, I think Shikhar Dhawan वाली, तो वो भी ठीक है। क्रिस मॉरिस के खेलने के कम chance, Washington Sundar grand league pick बन जाता है। जिमी नीशम अगर खेला, मैं I am very excited for him, मैं चाहता हूँ ये खेले, क्योंकि ये खेला तो भैया मेरा ग्रैंड लीग में कुछ में वाइस कैप्टन भी रहेगा, एक आदमी में कैप्टन भी कर देंगे। प्लेयर मेरे को बहुत पसंद है और कोई बात नहीं। बाकी यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो बॉलिंग सेक्शन पे चलते हैं पहले। मोहम्मद शमी, यूजी चहल, नवदीप सैनी, शेल्डन कॉट्रेल, ये चार हाईएस्ट पिक प्लेयर्स हैं। रवि बिश्नोई ओनली 21% सिलेक्शन, अब ये भी 21% कौन है, ग्रैंड लीग वाले हैं, स्मॉल लीग में कोई नहीं लेके आएगा, है दम तो लेके जाना, अच्छा कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा, रिस्पिनर हमेशा अच्छा करता है। मैं यहाँ पे यूजी चहल, नवदीप सैनी को लेके जाऊंगा ही। मोहम्मद शमी आफ्टर लास्ट मैच इनको लेना ज़रूरी हो रहा है। अब यहाँ पे चॉइसेस आ जाती हैं आपके पास, या तो आप क्या करो कि मैक्सवेल को लेना है तो आपको शमी को छोड़ना पड़ेगा। अभी के लिए क्या करता हूँ, मैक्सवेल को लेता हूँ, इधर से एरन फिंच को छोड़ता हूँ और यहाँ बॉलिंग में शेल्डन कॉट्रेल को। ये मैंने टीम बनाई थी। अब इसमें फाइनल चॉइस आ जाती है, इधर you go for Shami, ठीक है। अगर आपको लगता है कि शमी विकेट लेगा, पावर प्ले में ही डालेगा एरन फिंच को ही, तो ये आमना सामना हो जाना है मुझे लग रहा है। एरन फिंच अगर आपको लगता है रन्स करेगा तो एरन फिंच को ले लो। ये दो में से एक चीज़ आपने कर लेनी है। लास्ट में क्या चॉइस है, अगर दोनों लेने हैं तो मैक्सी को ड्रॉप कर दो, ये आपके ऊपर चॉइस आ जाती है। देखते हैं लाइनअप में कैसा होता है, पहले बल्लेबाजी किसकी होती है, थोड़ा बहुत उस हिसाब से डिसीजन लेंगे। शमी अगर पहले गेंदबाजी करते हैं तो उनको प्रेफर कर सकते हो, लेकिन अगर चेजिंग है तो एरन फिंच को प्रेफर कर सकते हो, यानी आरसीबी अगर चेजिंग करता है तो ठीक है, ये देख के चल सकते हो। For the timing I am with यहाँ पे मोहम्मद शमी एंड यहाँ पे मैं मैक्सवेल के बिना एरन फिंच के साथ हूँ। हम देखेंगे, ये डिसीजन लेंगे, ग्लेन मैक्सवेल, एरन फिंच और मोहम्मद शमी, इन तीन में से हमें दो पिक करने हैं। आप ना मुझे कमेंट करके बताना आपकी क्या राय है, क्योंकि कई बार मैंने देखा है आपकी राय ना मेरे लिए बहुत अच्छी चली जाती है, तो मुझे भी बताना ज़रूर। इन तीन में से दो प्लेयर लेने हैं तो किसी दोनों को लें या तीनों को ले लें, मुझे बताना ज़रूर।
ठीक है, मैं नहीं तो पोल भी कर दूंगा एक टेलीग्राम में। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी मेरा कैप्टन अभी के लिए के एल राहुल है, थोड़े रस्टी लगे फर्स्ट मैच में, इतने टाइम गैप के बाद खेल रहे हैं। वाइस कैप्टन विराट कोहली है, बड़े प्लेयर हैं दोनों, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं दोनों, टीम से अच्छा करना चाहेंगे। एबीडी भैया हैं, आप इनको कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर आपको कोई और रिस्की प्लेयर चाहिए, यूजी चहल, because first match में मैंने आपको इनका भी ऑप्शन दिया था, अगर आपको याद हो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में, जिसने किया होगा बहुत खुश रहा होगा, क्योंकि पचहत्तर पॉइंट तो विकेटों से लेके गए थे ये। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई है। चैनल पर सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, टेलीग्राम पर जुड़ना भूल जाते हो, बोल बोल के मैं थक जाता हूँ, जल्दी से आ जाना है आपने।